Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप jade plant है उसको कट उसको cutting से कैसे ग्रो करें। तो आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक काफ़ी बड़ा jade plant है जिसको अभी ट्रिमिंग की ज़रूरत है, क्योंकि मैं अब इसे बॉन्साई बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये मेरा फर्स्ट ट्राई है। तो मैं ऐसा मुझे इसमें बॉन्साई बनाना है। ये मैं एक प्लांट था जो लाया था मैं नर्सरी से, तो ये काफ़ी हेल्दी है। थ्री मंथ्स एगो में लाया था और ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इसकी। तो अब बॉन्साई बनाने के लिए हमें इसकी ट्रिमिंग तो करनी ही पड़ेगी। तो मैंने सोचा कि ट्रिमिंग करेंगे तो उसकी जो ब्रांचेस कट होंगी उससे हम दूसरे प्लांट ग्रो कर सकते हैं ईजिली, क्योंकि jade plant है वो बहुत ईजिली cutting से ग्रो हो जाता है। तो आ, मैं ये एक स्मॉल साइज़ का पॉट लूँगा तो जिसमें हम three to four cuttings grow कर सकते हैं। या इस साइज़ के पॉट में हम ग्रो कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि एक में एक ही करें। फिर जब वो डेवलप होने लगे उसमें रूट्स, तभी आप उन्हें ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। तो मैं फोर टू फाइव इंचेस लंबी स्टेम लूँगा। और एक बात को हमें ध्यान रखना है कि अगर ऐसी कोई स्टेम हो एकदम मतलब थिक हो और एकदम ब्राउन हो गई हो, तो वैसी स्टेम हमें नहीं लेनी है। हमें ऐसी स्टेम लेनी है कि जो एकदम ग्रीन भी ना हो और ज़्यादा ब्राउन भी ना हो। जो ज़्यादा ग्रीन स्टेम होती है तो आप देख सकते हैं ये ऊपर से ग्रीन है, तो मैं अगर यहाँ से कट कर लूँगा तो ये नहीं हो पाएगी, क्योंकि अभी काफ़ी नाजुक स्टेम है, काफ़ी इसे अभी डेवलप होने की ज़रूरत है। तो हम यहाँ से इसे कट कर सकते हैं। फिर ऐसे काफ़ी स्टेम मैं कट करूँगा और अभी आपको मैं दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने कुछ स्टेम्स कट कर ली है, एक यहाँ से एक यहाँ से। तो ये रही कुछ वो स्टेम्स, ये देखिए ये थ्री टू फोर या फाइव इंच लंबी है और इसे हम अब गार्डन सॉइल में उगाएंगे। अब इसे आ, कोई इसके अंदर इसे ग्रो करते हुए कोई पॉटिंग मिक्स या वर्मी कंपोस्ट या कोकोपीट कुछ नहीं डालना है आपको। ये आप गार्डन सॉइल और 80 परसेंट गार्डन सॉइल और 20 परसेंट सैंड के मिक्सचर में आप ग्रो कर सकते हैं। मैं 100 परसेंट गार्डन सॉइल में ग्रो करूँगा। तो आइए देखते हैं। तो ये गार्डन सॉइल है जो मैं कब बहुत बार स्टोर करके रख देता हूँ, क्योंकि मैं बहुत बार कुछ प्लांट्स के ट्रिमिंग करता रहता हूँ कुछ कुछ टाइम पे। तो मुझे उनके जो ग्रो करने हो अगर उनकी कटिंग्स, तो मैं कुछ ऐसे रखता हूँ। तो इसे हम अभी इस पॉट में भरेंगे। तो ये मैंने हंड्रेड परसेंट गार्डन सॉइल ली है। तो आप अगर चाहे तो हंड्रेड परसेंट गार्डन सॉइल में भी ग्रो कर सकते हैं और एटी परसेंट गार्डन सॉइल और ट्वेंटी परसेंट रिवर सैंड में भी ग्रो कर सकते हैं।
तो मैंने ये पॉट को अब कुछ इतना भर लिया है, ये गार्डन सॉइल है हंड्रेड परसेंट। तो अब मैं इसमें थ्री टू फोर या फाइव कटिंग्स इसमें मैं लगा सकता हूँ। तो उसके बाद जब वो डेवलप हो जाएगी, जब वो उसमें ग्रोथ दिखेगी तो हम उसे ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। तो अब मैं इसे काफ़ थोड़ी देखिए अब मैंने इसमें कुछ जगह रखी है, एक हाफ फिंगर की जगह रखी है मैंने। तो पहले हम इसे इसमें cutting डालेंगे, फिर थोड़ी और सैंड डा-, सॉइल डालेंगे और फिर हम इसे पानी देकर छोड़ देंगे। तो एक, एक बात आपको ध्यान रखनी है कि cutting जहाँ तक आप लगा रहे हैं, जैसे मैं अब यहाँ तक लगा रहा हूँ तो यहाँ तक कि मैं सारे लीफ रिमूव कर दूँगा, वरना अगर मैंने ये लीफ रखे तो ये गीले होंगे पानी से वाटरिंग टाइम, तो इसमें फंगस होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि ये जो jade plant होता है इसमें कभी-कभी फंगस बहुत जल्दी अफेक्ट कर जाता है। तो अब मैं ये सारे लीफ रिमूव कर दूँगा। तो मैंने ये लीफ रिमूव कर दिए यहाँ तक, और मैं अब इसे इतना आपको हाफ फिंगर से कम इसको डीप करना है सॉइल में ऐसे। और अभी मैं दूसरी लूँगा, उसमें भी हमें सेम प्रोसेस करनी है, हमें लीफ रिमूव कर देना है नीचे के, तो ताकि क्या है उससे फंगस इन्फेक्शन होने की चांसेस ना रहे, फंगल इन्फेक्शन। तो ये मैंने अब मैं ये थोड़े डिस्टेंस पर आपको लगाना है। तो आप देख सकते हैं मैंने ये फोर कटिंग्स मैंने सॉइल में डाल दी है और ये अब फिफ्थ cutting मैं, मैंने इसमें डाली। तो अब इस पर मैं थोड़ी और सॉइल की एक लेयर बिछाऊंगा, फिर उसे वाटर करूंगा और फिर हम इसे छोड़ देंगे। तो अब मैंने ये पॉट में फाइव कटिंग्स लगाई है और मैंने इसे अब सॉइल से कवर भी कर लिया है। तो इसे अब हमें वाटरिंग कब देनी है, अभी हमने कटिंग्स लगाई तो हम अभी वाटर करेंगे, इसे वाटर देंगे। लेकिन अब उसके बाद आपको वाटर कब देना है कि जब आपको सॉइल सूखी दिखे तभी ही देना है, वरना आप जैसे नॉर्मली अपने दूसरे प्लांट्स को रेगुलरली देते हैं डेली या ट्वाइस या थ्राइस अ डे, इसमें आपको ऐसा नहीं करना है। इसमें आप वन वीक तक अगर सॉइल सूखी ना देखे, वेट सॉइल आपको दिख रही हो तो आपको वाटर नहीं देना है, वाटरिंग नहीं करनी। अगर आपने ऐसा किया डेली या बहुत जल्दी वाटर करने लगे आप, तो इसके अंदर फंगस इन्फेक्शन आ जाएंगे। क्योंकि जो jade plant है उसमें बहुत जल्दी फंगस इन्फेक्शन आते हैं। तो अब मैं इसे वाटर कर दूंगा। आपको एक बात, बात ध्यान रखनी है कि जो इसके लीव्स हो वो उसे आपको रेगुलरली वॉश करते रहे। वॉश मतलब आप स्प्रेयर से उसको स्प्रे भी कर सकते हैं, ताकि इसके ऊपर अगर कोई माइट्स, स्पाइडर माइट्स या कोई ऐसे जो इंसेक्ट्स हो अगर वो लगे हो तो वो चले जाए।
और इसको आप अभी कोई फर्टिलाइज़र, कोकोपीट कुछ ना दे, जब तक ये डेवलप हो ना जाए, इसकी ग्रोथ ना दिखे, ग्रोथ काफ़ी हद तक आपको दिख जाएगी वन मंथ के अंदर, तब तक आपको इसको कोई वर्मी कंपोस्ट, कोई फर्टिलाइज़र, कोई कोकोपीट कुछ नहीं देना है आपको, ओनली वाटर करना है बस। उसके बाद जब इसे आप रीपॉट करें, ये कटिंग्स ग्रो हो जाए तब, तो तभी आप उसको उसके अंदर जो पॉटिंग मिक्स होता है वो आप डाल सकते हैं। उसमें कोकोपीट, सॉइल और वर्मी कंपोस्ट का मिक्सचर आप कर सकते हैं। और अगर आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं उस पर ज़रूर बनाने की कोशिश करूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you so much for watching, bye.